हलो फ्रेंड्स मेरा नाम में सागर और आप देख रहें मैया चनल सागर थी व्लोगर आपका स्वागत है आज एक कमाल अपिसोड में जहां हम आज देखने हाले हैं चिकन मसाला लेकपीस तो इसके लिए हम लेने वाले हैं चिकन लेगपीस, हाफ के चिकन लेगपीस, उसके लिए हमें मसाला लगेगा एक इंच अद्रक, एक लस्सुन का, बड़ी लाइची, रेट फूल, सूर्य फूल, थोड़ी सी कादी मेरी, डाल चिनी, दो तिन लॉंग, जीरा और उसके साथ हमें भूलने के लिए हमें लगेगा, 100 ग्राम खोबरा, सुका खोबरा, दो मीडियम साइज कांदे, चार परश मिडशी, अपने टीखे के अनुसर, और दो मीडियम साइज टमैटो, जो हम अभी क्या करके लेंगे, पेस्ट करके लेंगे, सबसे पहले क्या करें करेंगे, धून के लेंगे, सबसे पहले धून के लेंगे, चलो, प्याज को हम कलर्चेन्ज होने तक भूनेंगे, अ सुका नारियल, हमने भून के लिया है, प्यास को निकाल के लेंगे, पेस्ट के लिए हम पना रहे हैं इसमें पहले लेंगे हम सुका खोबरा उसके बाद प्याज उसके बाद लेंगे हम मिर्ची टोमेटो और यह क्या है बताओ यह है अद्रक एक इंच अद्रक आठ से दस लसुन बड़ी लाइची लाल फुल डालचिनी दो लॉंग सूर्य फुल थोड़ी सी काली मिर्च जीरा इस सब का हम बनाएंगे पेस्ट और इसमें एक और चीज आड़ करेंगे वो है कोतमीर पाने में भीगो के रखती थी उसको हम एड़ करेंगे तो उसका स्वाद अच्छे से उसने मिक्स हो जाएगा इन सब की अब बनेगी पेस्ट इसमें थोड़ा सा पानी एड़ कर देंगे ताकि वो अच्छे से उसमें मिक्स हो जाए देख सकते हो पेस्ट बहुती सिल्की और स्मूथ हो गई है जो आप देख सकते हो इसका टेस्ट चिकन में अच्छे से आना चाहिए इसलिए इसको हमने और बारिक किया है पाव किलो चिकन लेकपीस और पाव किलो ब्रेस्ट का चिकन लिया है तो इसका हम बनाने वाले चिकन मसाला लेकपीस इसको हम अभी करेंगे मैरीनिट मैरीनिट करने के लिए रखे है जिसको हम कितना टाइम रखेंगे वनार एक गंटे के लिए इसको मैरीनिट करने के लिए रखेंगे उसके बाद यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा और उसमें हम डालेंगे मालवनी मसाला जो आता है सीधा माला तो आप मगा सकते हो हमारे यूट्यूग चानल को रिक्वेर्ष भेज के कमेंट करके अगर आपको चाहिए तो अप मिले गई है इसके साथ हम डालेंगें कोड़ी 2 डाली हेंगे एक चमच मालवनी मसाला लाना असमें जो आप देख सकते हो इसके बात दाला है रहाओं हम छे स offense अछे मैरेने यह शब्द मैने पहली बार सुना है मेरेने लिंट किसे लिए इत्राइपीजर यह डालाई के निवह सकते हैं। यह जाधा तिखा नइवाधी हैं इतना ही डाल रहे हैं इसके बाद हम क्या डाल रहे थे इसमें। का चिकन मसाला भी एक्स्ट्रा इसमें टेस्ट हो जाने के लीए हमने डाला है जो आप देखके सकते हो इसमें चाहिए तो आप ङरुद्र कर सकते हो थोड़ा और करेंगे नमक पूरी पूरी तरह से हमने मिक्स करके रखा है जो रखेंगे हम एक घंटे के लिए हमने पेस्ट बनाया है वो सब चिकन में मिक्स होने के लिए रखेंगे एक घंटे के लिए और मिलेंगे हम एक घंटे के बाद चल एक घंटा मैरिनेट करके रख लिया है हमने चिकन को अब हम इसको बननी की तयारी करेगे, जिसके लिए हमने कडाई में दो बड़े चममच तेल डाल दिये, जैसे ये तेल गरम हो जाएगा हमें इसमें डालना है एक तेज पस्ता, उसके बाद हमें डालना है इस फुटा दालना, अब हम इसमें मारिनेट किया हुआ चिकिन डाल देगे, यहे हमारी ब्लैक्सी अभी हम इसको कितना टाइम में पकाएंगे पहले इसको अच्छी तरह से भून लेना है जिब ततका वूपर अतना तेल ना छोड़े उसके बाद हमें इसमें थोड़ा सा पानी डालके जितना भी हमें उसकी ग्रेवी चीह हुआ पानी डालके हमें उसे 15-20 मिनिट पकाने लगीगों 15-20 मिनिट अभी पकेगा और उसके बाद में यह रेली हो जाएगा अपना चिकन मसाला लेक पीस नम नम चिकन मसाला लेक पीस तेज आज पर पक रहा है जब यह पक जाएगा तो फिर हम इसका सीन देखेंगे कैसा होता है और टेस्ट भी करेंगे और इसको रेटिंग देखेंगे एक आउट आफ फाइव तो चलिए मिलते हैं थोड़ी देर के बाद टाटा बाइबाई नमस्कार फ्रेंड्स मैं हूँ सागर और आप देखेंगे मेना चैनल सागर दी व्लॉगर आज हमने बनाया था क्या बनाया चिकन मसाला लेक पीस जो हम ट्राइ करेंगे अभी कुछी पलों में जिसका इंतजार अब खतम हुआ है और जाएंगे हम जो बना है चलिए फाइनली हमारा चिकन मसाला लेक पीस बन के तयार है जो आप देख सकते हो चलिए अभी इसका टेस्ट करके देखते हैं कैसा है वाव यम्मी यम्मी चो तो चलिए अभी इसका टेस्ट करके देखते हैं कैसा दिख रहा है हमारा चिकन मसाला लेक पीस यह बहुत गरम है आप माती टेस्टी लग रहा है बहुती गरम है बहुती गरम है इतना गरम मैंने जिन लगी में कभी खाया नहीं गर्लेकिन फिर भी मैं आज ट्राइ करा आउ सिर्फ लॉक के लिए बहुती गरम है यह ताब तो चलो टेस्ट करके देखते हैं यह है हमारा चिकन मसाला लेगपीस जिसको हम अभी टेस्ट करने वाले हैं और टेस्ट करके मैं आपको बताता हूँ यह कैसा लग रहा है यह है हमारी मास्टर से जिन्होंने बनाया है चिकन मसाला लेगपीस थैंक यू सो मार वेलकम तो इसी तरह हम अभी ने ने रेसिपीस के वीडियो भी बनाएंगे तो यहां अपलोड गरेंगे तो ऐसे ही आप देखते रहना और में बताते रहना थैंक यू